हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग करेंगे कि WTI crude और Brent crude, ये जो टर्म्स आजकल पॉपुलर हो रहे हैं because of the crash in the prices of WTI negative में चले गए थे, तो वो बेसिक जो है उनमें डिफरेंस क्या है, ये जो हम लोग दो वर्ड सुनते हैं। तो देखिए ऐसा है कि पहली चीज़ तो हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि जो crude ऑयल होता है, जिससे पेट्रोलियम बनता है रिफाइन होके, वो crude ऑयल अलग-अलग कंट्रीज से अलग-अलग ऑयल वेल से रिग से निकलता है। अब वो जो अलग-अलग टाइप की वैरायटी का crude होता है, अलग-अलग कंट्रीज उसको अलग-अलग रेट पे बेचते हैं, तो उनको प्राइसेस कैसे डिटरमाइन करें, जो सेलर्स हैं और जो बायर्स हैं वो प्राइसेस कैसे डिटरमाइन करें, तो उसके लिए कुछ रेफरेंस सेट किया जाता है। रेफरेंस मतलब जिससे हम कंपेयर कर सकें कि भाई ये इतना प्राइस है एक, एक हमारे जो crude का हम लोग बैरल ले रहे हैं, तो, तो वो जो बैरल की प्राइसेस होती हैं, बैरल में ही चलता है crude ऑयल सेल होने के लिए, तो बैरल में जो हम प्राइसेस सेट करते हैं उसके लिए कुछ हमने इंडेक्स बनाए हैं, कुछ बेंचमार्क इंडेक्स बनाए हैं। तो बेंचमार्क इंडेक्स बहुत टाइप के हैं, ब्रेंट है, दुबई है, WTI है, कैनेडियन हैवी crude है, ओपेक बास्केट है, मास है, मिडलैंड है। तो इन सब में बहुत सारे जो हैं उनमें डिफरेंसेस क्या हैं, अलग-अलग कंट्रीज अलग-अलग टाइप का यूज करती हैं सिस्टम, और कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जो इनमें से एक से ज़्यादा सिस्टम यूज करती हैं। अगर हम लोग ब्रेंट और WTI पे आए तो देखिए WTI West Texas Intermediate ये अमेरिकन सिस्टम है, इसका आप देखिए मैप में भी मैंने अमेरिका का दिखाया है इसका ओरिजिन। जो Brent crude है, Brent crude ये Brent North Sea, North Sea आप समझ रहे होंगे यूरोप के सबसे ऊपर जो नॉर्थ सी है, यूरोप यूरेशियन सिस्टम है। बाकी दुबई का जो crude इंडेक्स है वो ये गल्फ की कंट्रीज आपस में इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए यूज करती हैं। तो WTI American system, Brent European system, ये हम मान सकते हैं। अच्छा, WTI और Brent crude में अगर हम क्वालिटी वाइज बात करें तो दोनों लाइट होते हैं, लाइट और हैवी डेंसिटी के हिसाब से देखते हैं, और स्वीट होते हैं, स्वीट हम सल्फर कंटेंट के हिसाब से देखते हैं। जिस crude ऑयल में सल्फर कंटेंट ज़्यादा होता है वो साउर माना जाता है, और जिसमें कम होता है वो स्वीट माना जाता है। अगर कंपेरेटिवली देखें तो WTI crude ज़्यादा स्वीटर है with respect to Brent crude. और बाकी ग्रेविटी मैंने बताया, डेंसिटी में दोनों ही लाइट माने जाते हैं। अच्छा, सोर्स ऑफ ओरिजिन कहाँ से आते हैं, एक अमेरिकन एक European. European North Sea oil fields, American America के टेक्सास और डकोटा और ये लुइजियाना इन सबसे निकलता है। बाकी WTI land locked है तो ट्रांसपोर्टेशन उसका बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। ब्रेंट सी से निकलता है और आप जानते हैं ज़्यादातर कॉमर्शियल ट्रांसपोर्टेशन सी से ही होता है, शिपिंग पोर्ट्स के थ्रू, तो ये ज़्यादा अच्छा है ट्रांसपोर्टेशन के लिए। इंडिया जो मंगाता है इंपोर्ट, जो उसकी बास्केट है वो मोस्टली ब्रेंट है, थोड़ा बहुत WTI भी, और ज़्यादातर कंट्रीज WTI Brent दोनों यूज करते हैं एज इंडेक्स, लेकिन ब्रेंट धीरे-धीरे और पॉपुलर होता जा रहा है और इसका डोमिनेंस बढ़ता जा रहा है।